नमस्कार दोस्तों, welcome to GK tricks. इस वीडियो में हम ncert 10th class की ज्योग्राफी की सीरीज को आगे बढ़ाते हैं। इस वीडियो में हम चैप्टर नंबर सिक्स और सेवन से संबंधित ऑल क्वेश्चन फैक्ट कवर करने वाले हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, तो आप वीडियो को ध्यानपूर्वक अंत तक देखिएगा। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो लाइक करके शेयर जरूर करिएगा। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं चैप्टर नंबर सिक्स से, जिसका नाम है विनिर्माण उद्योग। मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो इनसे संबंधित और क्वेश्चन देखते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, कृषि और उद्योग एक दूसरे के हैं, तो ये क्या है? समान है, अलग है, पूरक है या फिर कोई नहीं। देखिए, कृषि और उद्योग एक दूसरे के हैं पूरक। थर्ड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा। निम्न में से कौन सा कृषि आधारित उद्योग नहीं है? सीमेंट उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग, पटसन उद्योग, रबड़ उद्योग। देखिए, इसका सही आंसर होगा जो सीमेंट उद्योग है ये कृषि आधारित उद्योग नहीं है। फर्स्ट नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा, तो आप ध्यान रखिएगा। तो सब लिस्ट देख लेते हैं, कृषि आधारित उद्योग कौन कौन से हैं। सूती वस्त्र उद्योग है, ऊनी वस्त्र, पटसन, रेशम वस्त्र, रबड़, चीनी, चाय, कॉफी, वनस्पति तेल, इस जो जितने भी उद्योग दे रखे हैं ये सभी क्या है, कृषि आधारित उद्योग हैं। खनिज आधारित उद्योग कौन कौन से हैं? लोहा व इस्पात उद्योग, सीमेंट उद्योग, एल्यूमिनियम, मशीन, औजार, पेट्रो रसायन उद्योग। तो इन सभी के बारे में आप ध्यान रखिएगा। निम्न में से कौन सा आधारभूत उद्योग है? लोहा इस्पात उद्योग, तांबा प्रगलन उद्योग, एल्यूमिनियम प्रगलन उद्योग या फिर सभी। देखिए सही आंसर होगा सभी। ये सभी जो उद्योग यहाँ पर दे रखे हैं ये आधारभूत उद्योगों के अंतर्गत आते हैं। और नीचे वाला फैक्ट आप ध्यान रखिएगा कि इनके उत्पादन व कच्चे माल पर दूसरे उद्योग निर्भर करते हैं। किनके माल और उत्पादन पर? तो आधारभूत उद्योग के कच्चे माल और जो उत्पादन है इन पर दूसरे जितने भी उद्योग होते हैं वो निर्भर करते हैं, इसीलिए इनको आधारभूत उद्योग कहा जाता है। उपभोक्ता उद्योग कौन कौन सा है? चीनी, दंत मंजन, कागज, पंखे, सिलाई मशीन उद्योग। तो ये आप ध्यान रखिएगा। स्वामित्व के आधार पर उद्योगों के कितने प्रकार हैं? देखिए सही आंसर होगा चार प्रकार है। कौन कौन से? सार्वजनिक उद्योग, निजी उद्योग, संयुक्त उद्योग और सहकारी उद्योग। तो उदाहरण देख लेते हैं इनके। सार्वजनिक उद्योग में कौन कौन से हैं? Bharatiya heavy electricals limited, steel authority of India limited. निजी उद्योग में टिस्को, बजाज ऑटो लिमिटेड और डाबर उद्योग। संयुक्त उद्योग में ऑयल इंडिया लिमिटेड और सहकारी में महाराष्ट्र के चीनी उद्योग, केरल के नारियल उद्योग, ये सभी आते हैं। तो आप ये ध्यान रखिएगा।
लोहा इस्पात उद्योग किस प्रकार के उद्योग है? देखिए इसका सही आंसर होगा जो लोहा इस्पात उद्योग है वो भारी और आधारभूत उद्योग है। फर्स्ट नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा। और नीचे वाले इफेक्ट भी आप ध्यान रखिएगा, जो विद्युतीय उद्योग होते हैं ये किस प्रकार के उद्योग होते हैं? हल्के उद्योग, तो ये आप ध्यान रखिएगा। देश का अकेला उद्योग जो कच्चे माल से उच्चतम अतिरिक्त मूल्य उत्पाद तक की श्रृंखला में परिपूर्ण व आत्मनिर्भर है, तो ये उद्योग कौन सा है? देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, वस्त्र उद्योग। भारत का प्रथम सूती वस्त्र उद्योग कारखाना कहाँ पर लगाया गया? तो सही आंसर होगा मुंबई के अंतर्गत। कब? तो अठारह सौ चौवन के अंतर्गत। पटसन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, भारत। पटसन उद्योग अधिकांशतः पश्चिम बंगाल में हुगली तट पर स्थित है। प्रथम पटसन उद्योग रिसरा में स्थापित हुआ था 1855 ईस्वी में, जो कि कोलकाता में है, तो आप ध्यान रखिएगा। विश्व में गुड़ व खांडसारी के उत्पादन में प्रथम स्थान किस देश का है? तो देखिए सही आंसर होगा भारत का, ऑप्शन नंबर सेकंड। तो आप ध्यान रखिएगा। चीनी उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो सेकंड स्थान है। और चीनी मिलों का जो साठ प्रतिशत है वो उत्तर प्रदेश और बिहार में है, तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। जो चीनी उद्योग है ये किस प्रकार का उद्योग है? ये एक मौसमी उद्योग है और ये किसके लिए उपयुक्त है? सहकारी क्षेत्र के लिए उपयुक्त है। तो ये सारे फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। लोहा इस्पात उद्योग में लोह अयस्क, कोकिंग कोल, चूना पत्थर का अनुपात क्रमशः होता है। तो देखिए सही आंसर होगा चार अनुपात दो अनुपात एक, सेकंड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा। यानी लोह अयस्क चार, कोकिंग कोल दो और चूना पत्थर एक, ठीक है, इनका ये अनुपात रहता है, तो आप ध्यान रखिएगा। निम्न में से कौन सी एजेंसी सार्वजनिक क्षेत्र में स्टील को बाजार में उपलब्ध कराती है? तो ये कौन सी एजेंसी है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, सेल। तो आप ध्यान रखिएगा। और इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Steel authority of India. तो आप ध्यान रखिएगा, steel authority of India limited. इस्पात के उत्पादन में विश्व में प्रथम देश कौन सा है? तो देखिए सही आंसर होगा यह है चाइना। और चाइना में ही इस्पात की सबसे अधिक खपत होती है, ये फैक्ट भी आप ध्यान रखिएगा। छोटा नागपुर का जो पठारी क्षेत्र है भारत में, वो लोहा इस्पात उद्योग का संकेंद्रण है, ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा।
भारत का दूसरा सर्वाधिक महत्वपूर्ण धातु शोधन उद्योग कौन सा है? तो सही आंसर होगा एल्यूमिनियम प्रगलन उद्योग। ये भारत का दूसरा सर्वाधिक महत्वपूर्ण धातु शोधन उद्योग है। रसायन उद्योग एशिया का थर्ड सबसे बड़ा उद्योग है और रसायन उद्योग विश्व के, विश्व में आकार की दृष्टि से बारहवें स्थान पर है उद्योगों में। ठीक है, तो आप ध्यान रखिएगा। कौन सा उद्योग बॉक्साइट को कच्चे माल के रूप में प्रयोग करता है? तो ये उद्योग कौन सा है? फर्स्ट नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा एल्यूमिनियम प्रगलन उद्योग। सीमेंट उद्योग के लिए किसे कच्चे माल के रूप में उपयोग में लिया जाता है? चूना पत्थर, सिलिका, जिप्सम या फिर सभी? सही आंसर होगा सभी। और पहला सीमेंट उद्योग, इसकी स्थापना हुई थी चेन्नई के अंतर्गत, कब? 1904 में। भारत की इलेक्ट्रॉनिक राजधानी कौन सी है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड बेंगलुरु। तो आप ध्यान रखिएगा। सूचना प्रौद्योगिकी तथा इलेक्ट्रॉनिक उद्योग निर्माण, ठीक है, इस उद्योग के अंतर्गत किन किन का निर्माण होता है? तो television, transistor, telephone, radar, computer, दूरसंचार, टेलीकॉम, इन सभी का। तो आप ध्यान रखिएगा। उद्योग कितने प्रकार के प्रदूषण के लिए उत्तरदायी है? तो देखिए सही आंसर होगा चार प्रकार के प्रदूषण के लिए उत्तरदायी होते हैं उद्योग। कौन कौन से प्रदूषण? वायु, जल, भूमि और ध्वनि। कारखानों का गर्म जल जिसे पूरा ठंडा किए बिना नदियों, तालाबों में डाल देना कौन सा प्रदूषण है? तो देखिए इस प्रकार का जो प्रदूषण है उसे कहा जाता है तापीय प्रदूषण। थर्ड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा, तो आप ध्यान रखिएगा। और नीचे फैक्ट भी आप ध्यान रखिए कि भारत में राष्ट्रीय ताप विद्युत गृह कॉरपोरेशन विद्युत प्रदान करने वाली मुख्य निगम है, तो आप ध्यान रखिएगा। किस प्रदूषण के लिए सल्फर डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड उत्तरदायी है? तो देखिए सही आंसर होगा किस प्रदूषण के लिए? वायु प्रदूषण के लिए। भारत में कितने मुख्य संकलित उद्योग हैं? तो सही आंसर होगा दस। तो यहाँ पर हमारे चैप्टर नंबर सिक्स के सारे क्वेश्चन कवर हो गए हैं। शुरुआत करते हैं चैप्टर नंबर सेवन की, जिसका नाम है राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखा। मोस्ट इंपोर्टेंट चैप्टर है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। परिवहन के मुख्यतः कितने साधन हैं? देखिए सही आंसर होगा परिवहन के मुख्यतः तीन साधन होते हैं। कौन कौन से?
स्थल परिवहन, जल परिवहन और वायु परिवहन। तो ये परिवहन के तीन प्रमुख साधन हैं। अब देखिए स्थल परिवहन को कित, कितने भागों में बांटा गया है? तो तीन भागों में, सड़क, रेल और पाइपलाइन परिवहन में। जो जल परिवहन है इसको आंतरिक जल मार्ग और समुद्री जल मार्ग के अंतर्गत बांटा गया है। और जो वायु परिवहन है इसको घरेलू विमान और अंतर्राष्ट्रीय विमान, इन दोनों भागों के अंतर्गत बांटा गया है। घरेलू विमान को भी दो भागों में बांटा गया है, सार्वजनिक प्राधिकरण और निजी विमान सेवा। तो आप ये ध्यान रखिएगा। भारत का सड़क का जाल लगभग है, देखिए भारत में जो सड़कों का जाल है वो है लगभग छप्पन लाख किलोमीटर। थर्ड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा। भारत में सड़क परिवहन रेल परिवहन से पहले प्रारंभ हुआ। निर्माण और व्यवस्था में सड़क जो परिवहन है वो रेल परिवहन की अपेक्षा अधिक सुविधाजनक है। तो आप ये ध्यान रखिएगा। देखिए अगर हमें नॉर्मली सड़क बनानी है तो उसमें कम हमें प्रॉब्लम होती है, लेकिन जो रेलों की जो पटरियाँ बिछाने में काफ़ी अधिक प्रॉब्लम होती है। जैसे कि पहाड़ी क्षेत्र है तो वहाँ पर सड़क बनाना काफ़ी आसान है बजाय कि रेल की जो पटरियाँ बिछाना है वो। तो आप ध्यान रखिएगा। भारत में सड़कों को सक्षमता के आधार पर कितने भागों में बांटा गया है? देखिए सही आंसर होगा छह भागों के अंतर्गत, ऑप्शन नंबर सेकंड। तो छह भाग कौन कौन से? स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग, राष्ट्रीय राजमार्ग, राज्य राजमार्ग, जिला मार्ग, अन्य मार्ग और सीमांत सड़कें। तो आप ध्यान रखिएगा। स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई को जोड़ने वाली कितनी लेन वाला महाराजमार्ग है? तो देखिए ये जो महाराजमार्ग है ये कितने लेन का है? ये छः लेन वाला महाराजमार्ग। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पर सही आंसर होगा। और देखिए इस परियोजना में, किस परियोजना में? स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग परियोजना में दो गलियारे प्रस्तावित हैं। कौन कौन से? उत्तर दक्षिण गलियारा और पूर्व पश्चिम गलियारा। स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग का उत्तर दक्षिण गलियारा का विस्तार है, तो देखिए इसका विस्तार है श्रीनगर से कन्याकुमारी तक। थर्ड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा। और जो पूर्व पश्चिम गलियारा है इसका विस्तार है सिलचर असम से पोरबंदर गुजरात तक। तो ये ध्यान रखिएगा। इस परियोजना का उद्देश्य क्या है? तो देखिए इसका उद्देश्य है भारत के मेगा सिटी के मध्य की दूरी को कम करना। और इस परियोजना पर अधिकार किसका है? राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण का। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा।
राष्ट्रीय राजमार्ग का निर्माण व रखरखाव कौन करता है? तो इसका सही आंसर होगा केंद्रीय लोक निर्माण विभाग। अगर हम बात करें कि राज्य राजमार्ग की रखरखाव और निर्माण कौन करता है तो यह है सार्वजनिक निर्माण विभाग और जिला मार्गों का निर्माण और रखरखाव करता है जिला परिषदें। प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क परियोजना, इसके अंतर्गत देखिए क्या है, देश के प्रत्येक गांव को प्रमुख शहरों से पक्की सड़कों के द्वारा जोड़ना इस परियोजना का उद्देश्य है, तो आप ध्यान रखिएगा। सीमा सड़क संगठन की स्थापना कब हुई? तो यह हुई थी 1960 के अंतर्गत। देश के सीमांत क्षेत्रों में सड़कों का निर्माण व देखरेख करना ही इस संगठन का मुख्य उद्देश्य है। विश्व की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग अटल टनल की लंबाई कितनी है? तो सही आंसर होगा 9.02 किलोमीटर। तो आप ध्यान रखिएगा ये सुरंग कहाँ पर है? तो पीर पंजाल पर्वतमाला में ये स्थित है। इसकी औसत ऊंचाई कितनी है? 3000 मीटर। और ये मनाली को लाहौल स्पीति घाटी से जोड़ती है। और ये सुरंग किसने बनाई है? तो सीमा सड़क संगठन ने। तो सारे फैक्ट आप ध्यान रखिएगा अटल टनल के बारे में। भारत की पहली रेलगाड़ी कब चली? तो देखिए इसका सही आंसर होगा भारत की जो पहली रेलगाड़ी है ये चली थी अठारह सौ तिरपन के अंतर्गत। कहाँ से कहाँ तक? तो मुंबई से थाने तक। नीचे वाले फैक्ट भी देखते हैं। विश्व का सर्वाधिक बड़ा सार्वजनिक क्षेत्र का प्राधिकरण है रेल परिवहन। और देखिए जो मुंबई से थाने के मध्य में जो ट्रेन चली थी वो कितनी चली थी? 34 किलोमीटर। भारतीय रेल परिवहन को 16 रेल प्रखंडों में पुनः संकलित किया गया है, ये फैक्ट बुक में दे रखा है। ब्रॉड गेज, मीटर गेज और छोटी गेज, ये इनकी जो ये कितने मीटर की दूरी होती है जो रेल की पटरियाँ हैं, ये आप जरूर ध्यान रखिएगा। ब्रॉड गेज में एक पॉइंट छः सात छः मीटर, मीटर गेज में एक मीटर और छोटे गेज में zero point seven six two या फिर zero point six one zero metre की दूरी होती है। तो आप ध्यान रखिएगा, ये फैक्ट बुक में दे रखा है और मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है। देश में पाइपलाइन परिवहन के कितने प्रमुख जाल हैं? तो देखिए तीन प्रमुख जाल है देश के अंतर्गत पाइपलाइनों के। तो कौन कौन से हैं? प्रथम पाइपलाइन जाल उत्तरी असम के तेल क्षेत्रों से गुवाहाटी, बरौनी और इलाहाबाद के रास्ते कानपुर तक। दूसरा गुजरात के सलाया से बिरमगांव, मथुरा, दिल्ली, सोनीपत के रास्ते पंजाब के जालंधर तक। और तीसरा है गुजरात के हजीरा से उत्तर प्रदेश के जगदीशपुर तक। ठीक है, तो आप ध्यान रखिएगा। और देखिए ये मध्य प्रदेश में विजयपुर और राजस्थान में कोटा में ये पाइपलाइन जाती है, तो ये आप ध्यान रखिएगा।
भारत में अंतःस्थलीय नौ संचालन जल मार्ग की लंबाई कितनी है? देखिए सही आंसर होगा भारत में अंतःस्थलीय नौ संचालन जल मार्ग की लंबाई है चौदह हजार पाँच सौ किलोमीटर। और देखिए इसमें से केवल पाँच हजार छः सौ पिचासी किलोमीटर मार्ग ही मशीनीकृत नौकाओं द्वारा तय किया जाता है, तो आप ध्यान रखिएगा। राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक की लंबाई कितनी है? सही आंसर होगा सोलह सौ बीस किलोमीटर। ये जो जलमार्ग है ये किस नदी पर बना हुआ है? गंगा नदी पर। और कहाँ से कहाँ तक है? तो इलाहाबाद से हल्दिया तक। निम्नलिखित में से किस आंतरिक राष्ट्रीय जलमार्ग के द्वारा ब्रह्मपुत्र नदी में सादिया से धुबरी को जोड़ा जाता है? तो ये कौन सा है? सही आंसर होगा राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या दो। तो आप ध्यान रखिएगा। और इसकी लंबाई कितनी है? आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर। किस राष्ट्रीय जलमार्ग में चंपकारा नहर, पश्चिमी तट नहर और उद्योग मंडल नहर का उपयोग किया जाता है? तो ये कौन सा जलमार्ग है? तो सही आंसर होगा राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या थर्ड। तो आप ध्यान रखिएगा। और देखिए ये मुख्यतः केरल में कोल्लम प्लस कोट्टापुरम के मध्य में स्थित है और इसकी जो लंबाई है वो है दो सौ पाँच किलोमीटर। कौन सा राष्ट्रीय जलमार्ग तमिलनाडु के कांकीनाडा और भरकनन के मध्य में स्थित है? देखिए सही आंसर होगा राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या चार। काकीनाडा व पुडुचेरी स्ट्रेच के साथ साथ गोदावरी व कृष्णा का जो विशेष विस्तार है वहाँ पर ये जलमार्ग है राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या फोर्थ, जिसकी लंबाई है एक हज़ार अठहत्तर किलोमीटर। कौन सा राष्ट्रीय जलमार्ग महानदी डेल्टा वाले भागों में स्थित है? तो देखिए ये है राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या पाँच, इसकी लंबाई है पाँच सौ अट्ठासी किलोमीटर। माताई नदी, महानदी डेल्टा, ब्राह्मणी नदी और पूर्वी तटीय नहर, इन सभी जो जल क्षेत्र हैं यहाँ पर विस्तार है किसका? राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या पाँच का। भारत की समुद्री रेखा की लंबाई कितनी है? सही आंसर होगा सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर। भारत में कुल मुख्य पतन कितने? बारह, मध्यम और छोटे पतन कितने? दो सौ। तो आप ध्यान रखिएगा। भारत की स्वतंत्रता के बाद पहला विकसित बंदरगाह कौन सा है? तो देखिए स्वतंत्रता के बाद में जो पहला विकसित बंदरगाह है वो है कांडला बंदरगाह, गुजरात। इसका अन्य नाम क्या है? दीनदयाल बंदरगाह। और ये किस प्रकार का बंदरगाह है? ज्वारीय पतन। मुंबई पतन के अधिक परिवहन को ध्यान में रखकर उसके सामने कौन सा बंदरगाह विकसित किया गया है? तो देखिए ये बंदरगाह कौन सा है? ये बंदरगाह है जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह। सेकंड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा।
लौह अयस्क के निर्यात के लिए प्रसिद्ध मार्मागांव बंदरगाह किस राज्य में है? देखिए सही आंसर होगा मार्मागांव बंदरगाह, जो कि लौह अयस्क के लिए निर्यात के लिए प्रसिद्ध है, ये गोवा में है। कुंद्रेमुख खानों के लोहे का निर्यात किस बंदरगाह से होता है? तो देखिए ये होता है न्यू मैंगलोर बंदरगाह से। भारत के सुदूर दक्षिण पश्चिम में कौन सा बंदरगाह है? तो देखिए इस बंदरगाह का नाम है कोची बंदरगाह, जो कि केरल में है और ये एक लेगून के मुहाने पर स्थित है और ये प्राकृतिक पोताश्रय है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। भारत के दक्षिण पूर्व में स्थित तूतीकोरिन बंदरगाह कहाँ पर है? तो देखिए जो तूतीकोरिन बंदरगाह है ये स्थित है तमिलनाडु के अंतर्गत और ये भी एक प्राकृतिक पोताश्रय है। चेन्नई देश का प्राचीनतम कृत्रिम बंदरगाह है। व्यापार मात्रा और लदे सामान में प्रथम स्थान कौन सा बंदरगाह रखता है? मुंबई, और सेकंड स्थान रखता है चेन्नई। विशाखापट्टनम बंदरगाह किस राज्य में है? देखिए सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट आंध्र प्रदेश के अंतर्गत। और जो विशाखापट्टनम बंदरगाह है ये स्थल से घिरा हुआ गहरा और सुरक्षित बंदरगाह है। मोस्ट इंपॉर्टेंट आप फैक्ट ध्यान रखिएगा। पारादीप बंदरगाह कहाँ पर है? ये है उड़ीसा में, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। हल्दिया बंदरगाह किसका सहायक बंदरगाह है? तो देखिए ये सहायक बंदरगाह है कोलकाता बंदरगाह का। कोलकाता जो बंदरगाह ये एक अंतःस्थलीय नदी बंदरगाह है और ये भी एक कांडला की तरह ज्वारीय बंदरगाह है। वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? तो देखिए ये हुआ था उन्नीस सौ तिरपन के अंतर्गत। फोर्थ नंबर यहाँ पर सही आंसर होगा। जो वायु परिवहन है ये तीव्रतम, आरामदायक और प्रतिष्ठित परिवहन है। एयर इंडिया घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय सेवाएं प्रदान करती हैं, तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। डिजिटल भारत कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य क्या है? भारतीय प्रतिभा, सूचना प्रौद्योगिकी, दोनों कोई नहीं। सही आंसर होगा डिजिटल भारत कार्यक्रम का ये दोनों उद्देश्य हैं, तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। भारतीय और विदेशी सभी फिल्मों को प्रमाणित करने का अधिकार भारत में किसके पास है? तो देखिए सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के पास। फर्स्ट नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा। तो देखिए इस चैप्टर में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड फैक्ट थे सभी मैंने आपके सामने रखे हैं। आज का हमारा कमेंट वर्क है, राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक की लंबाई कितनी है? तो जो भी इसका सही आंसर हो कमेंट सेक्शन में आप लिख के बताएं। देखिए यहाँ पर हमारी टेंथ क्लास की ज्योग्राफी कंप्लीट हो गई है, तो हमने एनसीईआरटी नाइन्थ और टेंथ क्लास की ज्योग्राफी कंप्लीटली कवर कर ली है। जो भी स्टूडेंट नए हैं चैनल को विजिट करके इसके लिए देखिए अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है एनसीईआरटी सिक्स टू टेंथ की, तो उसको विजिट करके आप इन सभी वीडियोस को देखकर ये सारा मैटर कवर कर सकते हैं।
और देखिए जितना भी हमारी ये मैटर हमने यूट्यूब पर करवा रखा है, ये सभी अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो हमसे प्राप्त कर सकते हैं। एनसीईआरटी का तीन क्लास का जो राजस्थान जीके है, class six seven eight, R B S C nine tenth के राजस्थान जीके जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, R B S C six to tenth class, फिर आर बी एस सी की इलेवंथ क्लास की ज्योग्राफी, ये सिक्स टू टेंथ की क्या है sst है, फिर ज्योग्राफी और आर बी एस सी की reet एग्जाम के अकॉर्डिंग साइकोलॉजी इलेवन ट्वेल्थ की, तो ये सब भी आप हमसे प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा स्प्रिंग बोर्ड अकेडमी के जो हमने सीरीज चलवाई थी क्वेश्चन आंसर की, जो कि सबसे अधिक इंपॉर्टेंट है राजस्थान जीके में हमारी जो सीरीज है, तो इसकी पीडीएफ और एनसीईआरटी नाइन्थ तक की पीडीएफ भी आप हमसे प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए मिनिमम कॉस्ट है, अगर आप ये सभी पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो तीन सौ तीस रुपये के अंतर्गत प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको ये वाली पीडीएफ नहीं चाहिए तो आप बाकी जितनी भी पीडीएफ है इनको दो सौ निन्यानवे प्राप्त कर सकते हैं। और अगर आपने ये सारी पीडीएफ हमसे प्राप्त कर रखी है, केवल ये वाली पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो आप पचपन रुपये के अंतर्गत हमसे ये सारी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। और देखिए ये किस प्रकार प्राप्त करनी है, गूगल पे या फिर फ़ोन पे या फिर पेटीएम ऐप से आप पेमेंट करके हमसे प्राप्त कर सकते हैं। हमारा नंबर क्या है, nine six eight zero two nine two zero three six, ठीक है। तो ये नंबर है, डिस्क्रिप्शन के अंतर्गत भी नंबर दे रखा है, नंबर आपसे डायल करिएगा। पेमेंट करने के बाद में आपको स्क्रीनशॉट हमारे इसी व्हाट्सअप नंबर पर सेंड करना है, वहाँ पर मैं आपको सारी पीडीएफ भेज दूँगा। और देखिए ये पीडीएफ जो मटेरियल है ये काफ़ी शानदार है और गवर्नमेंट की बुकों का ये पूरा मैटर है, यहीं से बार बार प्रश्न बनते हैं, तो आप इसे बिल्कुल भी इग्नोर मत करिएगा। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो लाइक शेयर जरूर करिएगा और जो हमारी नेक्स्ट सीरीज रहेगी उसके बारे में आपको जल्द अवगत करवाऊंगा। धन्यवाद।